Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पोहे और सूजी से बनने वाली Healthy नाश्ते की रेसिपी बता रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा। इसके लिए मैं एक कप पोहा ले रही हूँ एक बोल में। आप कोई भी पोहा ले सकते हैं, मोटे पतले जो भी हो आपके पास आप ले लें। अब इस पोहे को पानी डाल करके तीन चार बार धोना है। आप इसे हल्के हाथों से इस तरह से धो लें तीन चार बार, क्योंकि कुछ भी डस्ट पार्टिकल होंगे वो निकल जाएँगे। देखिए पोहे धुल चुके हैं, पाँच मिनट हो गई है। ये अच्छी तरह से मसल जा रहे हैं हाथों से। अब मैं इसे मिक्सर जार में डाल दे रही हूँ सारे पोहे को। और साथ में मैं इसमें आधा कप सूजी डाल रही हूँ और मैं आधा कप फ्रेश दही डाल रही हूँ। और इसे ग्राइंड कर ली हूँ, एक पेस्ट बना ली हूँ ठीक इस तरह से। आपको अगर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो पेस्ट आप थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं पीसते समय। अब मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। इसी तरह गाढ़ा बैटर रहेगा, ज़्यादा पतला मत करिएगा बैटर को। इस तरह से थिक कंसिस्टेंसी रहेगा। अब मैं इसे दो तीन मिनट के लिए फेंट ले रही हूँ। इसे स्पैटूला की मदद से मैं दो तीन मिनट के लिए फेंट ली हूँ और मैं ढक के पंद्रह से बीस मिनट रख दे रही हूँ ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। एक प्याज को मैं बड़े बड़े साइज में काट करके चॉपर में डाल रही हूँ और मैं एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल रही हूँ चॉपर में और दो तीन हरी मिर्च ऐसे चॉप कर ले रही हूँ चॉपर में। चॉपर में इस तरह से एकदम बारीक हो जाता है। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप बारीक काट ले और अदरक को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं।
अब मैं चॉपर में एक गाजर बड़े बड़े साइज़ में काट करके डाल रही हूँ। और मैं हरी मटर डाल दे रही हूँ। आजकल हरे मटर बहुत अच्छे आते हैं। और साथ में मैं कॉर्न डाल दे रही हूँ। ठंड के मौसम में कॉर्न भी बहुत बढ़िया मिल जाता है। इसे भी चॉपर में डाल करके चॉप कर ले रही हूँ। देखिए, अच्छी तरह से दरदरा चॉप हो गया है। बहुत बारीक नहीं करना है, इसीलिए मैं इसे चॉपर में की हूँ। आप मिक्सचर जार में भी पल्स मोड पे चला के कर सकते हैं। अब मैं आधा कप धनिया के पत्ते डाल दी हूँ और साथ में एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और स्वाद के अनुसार नमक डाल दी हूँ और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डाली हूँ। इन सबको मिक्स कर ले रही हूँ अच्छी तरह से। और भी कोई सब्ज़ी आपको पसंद हो तो उसे भी डाल सकते हैं आप। आप इसमें शिमला मिर्च, बीन्स बारीक काट करके डाल सकते हैं। देखिए, मिक्स हो चुका है अच्छी तरह से। इस बैटर में डालने के लिए तड़का तैयार करना है। मैं तड़का पैन ली हूँ और पैन में मैं एक बड़ा चम्मच तेल डाली हूँ और मैं आधा चम्मच सरसों के दाने डाली हूँ। सरसों के दाने देखिए क्रैकल होने लग गए हैं और इसी समय मैं एक चौथाई चम्मच हींग और आठ दस करी पत्ते डाल दी हूँ और तड़का तैयार हो गया है। तड़के को इस बैटर में मैं डाल दे रही हूँ। इससे नाश्ता का टेस्ट और बढ़ जाएगा। नाश्ता का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस तरह से तड़का दे देने से। और भी टेस्टी नाश्ता बनेगा हमारा। देखिए, तड़का डाल के मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दी हूँ। अब मैं एक चौथाई चम्मच सोडा डाल रही हूँ और मैं नींबू थोड़ा सा इस पर निचोड़ दे रही हूँ सोडे पर। इससे बैटर काफ़ी फ्लफ़ी हो जाएगा और बैटर एकदम हल्का बनेगा और नाश्ता भी काफ़ी सॉफ्ट रहेगा। सबको मैं मिक्स कर ली हूँ अच्छी तरह से। आइए नाश्ता बना लेते हैं। एक पैन ली हूँ मैं। पैन में मैं आधा चम्मच तेल डाली हूँ और इसे ब्रश की मदद से फैला दे रही हूँ और मैं थोड़ा सा बैटर इसमें डाल करके पैन में इस तरह से शेप दे दे रही हूँ डोसे का।
ज़्यादा पतला नहीं बनेगा ये, थोड़ी मोटी मोटी रहेगी ये डोसा। अब मैं इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ। फ्लेम को एकदम मीडियम ही रखना है, हाई मत रखिएगा, नहीं तो अंदर तक नहीं हो पाएगा। अब मैं इसे पलट दे रही हूँ ताकि दूसरी तरफ़ भी अच्छी तरह से पक जाए। हल्के से मैं तेल लगा दे रही हूँ ब्रश की मदद से। आप तेल या बटर जो भी यूज़ करना चाहें उसे लगा लें। देखिए, दूसरी तरफ़ भी बहुत अच्छी तरह से पक गई है। फिर से मैं इसे पलट दे रही हूँ। इसी तरह उलट पलट करके दोनों तरफ़ से मैं पका ली हूँ। अब मैं प्लेट में सॉस के साथ सर्व कर दे रही हूँ। आप इसे सॉस, हरी चटनी किसी के साथ भी आप खा सकते हैं या दही के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा नाश्ता है, बहुत Healthy भी है और बहुत टेस्टी भी लगता है। ठंड के मौसम में सब्ज़ियाँ बहुत अच्छे से मिल जाती हैं तो इस तरह से हम लोग डाल करके बना सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर पे और अपने एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपको ये नाश्ता की रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.